हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, अभी अभी बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट लेकर आ चुका हूं आप सभी लोगों के लिए, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। UP NHM CHO भर्ती 2023। दोस्तों, उत्तर प्रदेश NH से 8000 plus CCHN CHO officer की वैकेंसी आ रही है। इसमें दोस्तों दो तरीके से भर्ती आएगी। सबसे पहले CCHN की भर्ती आएगी और इसके बाद दोस्तों मेरिट पर जो है C H O C H O officer की भर्ती आएगी। दोस्तों, ई टेंडर फाइनल हो चुका है, ये सबसे बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ, ई बेड से यहाँ पे डेट रखी गई थी 18 अक्टूबर को और आज है 18 अक्टूबर। अभी अभी नई अपडेट निकल के आ रही है। दोस्तों, रिक्रूटमेंट एजेंसी के लिए यहाँ पे टेंडर निकाला गया था, जिसका यहाँ पे ई टेंडर पास हो चुका है और ई टेंडर दोस्तों फाइनल होने के बाद जो है अब आप लोगों की सबसे पहले भर्ती CCHN यहाँ पे आने वाली है। तो आज है 18 अक्टूबर। अभी अभी दोस्तों नई अपडेट निकल के आ रही है, तो आज हम आपको इस वीडियो में बात करेंगे सबसे पहले कौन सी भर्ती आएगी, अगर CCHN भर्ती आएगी तो यह भर्ती कब आएगी, कितनी वैकेंसी आएगी और इसमें क्वालिफिकेशन क्या होगी, जॉब लोकेशन क्या होगी, सैलरी कितनी मिलेगी, कैसे सिलेक्शन होगा, इन सभी की जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। चलिए आपको लेके चलते हैं UP NHM के वेबसाइट पर। तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं Uttar Pradesh national health mission, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे 18 अक्टूबर 2023 national health mission, department of health and family welfare, government of UP, UP NHM की दोस्तों वेबसाइट है। और यहाँ पे देखोगे तो अपडेट वाला पेज ओपन हो चुका है। दोस्तों इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस पेज पर आ पाएंगे। इस पेज पर आओगे तो यहाँ पे देखिए एक नोटिस जारी की गई थी, selection of human resource recruitment agency for recruitment services of contractual positions under NHM Uttar Pradesh. तो दोस्तों रिक्रूटमेंट एजेंसी के लिए टेंडर निकाला गया था, जिसकी ओपनिंग डेट यहाँ पे आज 18 अक्टूबर यहाँ पे रखी गई थी और ये सबसे बड़ी अपडेट यहाँ पे रखी गई थी, 12 बजे के आसपास यहाँ पे डेट रखी गई थी। तो दोस्तों ई टेंडर यहाँ पे पास हो चुका है। रिक्रूटमेंट एजेंसी के लिए यहाँ पे जो है टेंडर निकाला गया था, जिसका फाइनल जो है कंफर्म अपडेट आ चुका है और अब दोस्तों आपकी भर्ती आएगी। इसी वजह से डिले हो रहा था, नहीं तो दोस्तों हर साल जो है सितंबर के मंथ में तो नहीं, लेकिन जुलाई से सितंबर के बीच में 100% CCHN और CHO की भर्ती आ जाती थी। लेकिन अभी थोड़ा सा डिले हुआ था क्योंकि रिक्रूटमेंट एजेंसी के लिए यहाँ पे टेंडर निकाला गया था, इसी वजह से थोड़ा सा डिले हो रहा था। लेकिन अब जो है टेंडर पास हो चुका है, टेंडर फाइनल हो चुका है और अब जो है 8000 पदों पर आठ हज़ार पदों पर सी सी एच एन की वैकेंसी आएगी और सी एच ओ की वैकेंसी आएगी। अब सी सी एच एन की कितनी वैकेंसी आएगी, सी एच ओ की वैकेंसी कितनी आएगी, इससे पहले मैं आपको ई टेंडर नोटिस दिखा देता हूँ, जो कि पुरानी नोटिस जो पब्लिश की गई थी उसी नोटिस के अनुसार मैं आपको कुछ बेसिक जानकारी दे दूँ। यहाँ पे आप लोग देखिए, national health mission Uttar Pradesh, S P M U office, sixteen A P Sen Marg, Charbagh, Lucknow, Uttar Pradesh, India, pin code two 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 six double zero one. यहाँ पे देखिए, notice for inviting selection of human resource recruitment agency for recruitment services of contractual positions under national health mission Uttar Pradesh. तो देखिए, संविदा पर भर्ती के लिए जो है रिक्रूटमेंट एजेंसी के चयन के लिए टेंडर निकाला गया था, जिसका यहाँ पे फाइनल हो चुका है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, वही डेट रखी गई थी आपसे जो है जितने भी यहाँ पे रिक्रूटमेंट एजेंसी है उनसे जो है ई टेंडर के लिए आवेदन मांगा गया था, जिसकी लास्ट डेट यहाँ पे 17 अक्टूबर शाम को तीन बजे तक रखी गई थी। इसके बाद ई बिड्स ओपनिंग डेट यहाँ पे 18 अक्टूबर तीन बजे यहाँ पे रखी गई है। तो अभी दोस्तों देख सकते हो तीन बजने वाला है और इसकी अपडेट आ चुकी है, बस फाइनल होने ही वाला है। और यहाँ पे दोस्तों आज जो है आपका अभी फाइनल हो जाएगा और इसके बाद दोस्तों अब आपकी वैकेंसी आएगी। ये सबसे बड़ी खुशखबरी है जो यहाँ, यहाँ पे जो है अभी तीन बजे आपका जो है ये टेंडर फाइनल हो जाएगा, लगभग बीस मिनट बाकी हैं। और इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो अब आप लोगों की दोस्तों वैकेंसी सबसे पहले सी सी एच एन की आएगी। और सी सी एच एन की जो अगर हम बात करते हैं तो पैंतालीस सौ से लेकर पैंतालीस सौ से लेकर छः हज़ार के बीच में वैकेंसी यहाँ पे आने वाली है। पैंतालीस सौ से लेकर छः हज़ार के बीच में यहाँ पे वैकेंसी आएगी और सी सी एच एन की दोस्तों सबसे पहले वैकेंसी आएगी। और इसके बाद जो है लगभग अगर बात करते हैं तो थ्री थाउजेंड से लेकर फोर थाउजेंड के बीच में जो है आपकी सी एच ओ की वैकेंसी आएगी, जो कि मेरिट के बेस पर वैकेंसी आएगी। और जो सी एच ओ मेरिट के बेस पर वैकेंसी आएगी इसमें जी एन एम फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। जी हाँ, बाकी जो सी सी एच एन की वैकेंसी आएगी, सी सी एच एन की जो वैकेंसी आ रही है इसमें पैंतालीस सौ से छः सौ वैकेंसियाँ होंगी और सॉरी पैंतालीस सौ से छः हज़ार वैकेंसियाँ होंगी। इसमें G N M, B S C nursing, post basic B S C nursing तीनों यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। चलिए मैं एक झलक आपको ओल्ड नोटिफिकेशन सी सी एच एन का दिखा देता हूँ, उसी के बेसिस पर देखिए आपको सारी जानकारी हम देने वाले हैं। बाकी ई टेंडर यहाँ पे फाइनल हो चुका है, ये सबसे बड़ी खुशखबरी यहाँ पे निकल के आ रही है। और अब आपकी सबसे पहले सी सी एच एन की भर्ती आएगी संविदा पर, इसके बाद दोस्तों सी एच ओ की भर्ती आएगी। बाकी यहाँ पे देखिए सी एच ओ की वैकेंसी निकाली गई थी मेरिट वाली, चार हज़ार पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी और दिसंबर दो हज़ार बाईस में वैकेंसी निकाली गई थी।
इसके बाद यहाँ पे आप लोग देखोगे तो C C H N C H O की यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई थी, जिसकी अंतिम तिथि जो है नाइन अगस्त यहाँ पे रखी गई थी। आप लोग देख पा रहे होंगे community health officer C H O की जो है सी सी एच एन, यहाँ पे देखिए C C H N C H O की पाँच हज़ार पाँच सौ पाँच पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी, लेकिन अब की बार वैकेंसी बढ़ने वाली है। और यह दोस्तों जो वैकेंसी है अगर हम बात करते हैं नवंबर तक आने वाली है, नवंबर तक दोस्तों वैकेंसी आएगी और दिसंबर तक आप लोग फॉर्म भरोगे। ये सबसे बड़ी अपडेट है। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो आपको कोविड नाइन्टीन के एक्सपीरियंस के बोनस मार्क्स मिलेंगे। और क्वालिफिकेशन की बात करते हैं उससे पहले देखिए क्वालिफिकेशन में अगर आपने जीएनएम कर रहा है, सॉरी जीएनएम कर चुकी हो या जो जीएनएम कर रहे हैं और जीएनएम का फाइनल रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है, वे भी अप्लाई कर सकते हैं। यानी अगर आपने जीएनएम कर लिया है और जीएनएम का फाइनल रिजल्ट आ चुका है तो बिल्कुल आप लोग फॉर्म भर सकते हो। जो जीएनएम कर रहे हैं और अभी आपका रिजल्ट यहाँ पे नहीं आया है फाइनल, तो आप लोग फॉर्म नहीं भर पाएंगे। लेकिन अगर आपने जीएनएम कर लिया है या जीएनएम का फाइनल रिजल्ट आ चुका है तो आप लोग फॉर्म भर सकते हो। इसी के साथ ही बीएससी नर्सिंग अगर आपने कर लिया है या बीएससी नर्सिंग का फाइनल रिजल्ट आ चुका है तो फॉर्म भर सकती हो। पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग अगर आपने कर लिया है या फाइनल रिजल्ट आ चुका है तो आप लोग फॉर्म भर सकते हो। यानी कि प्यारे दोस्तों सीसीएचएन के लिए GNM number one, number two BSc nursing, number third post basic BSc nursing form को अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम एज क्राइटेरिया 35 ईयर्स रखी जाएगी और इसमें ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी और एससी एसटी वालों को पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। बाकी आपकी चार महीने की ट्रेनिंग चलेगी। चार महीने ट्रेनिंग के बाद दोस्तों आपका फाइनल एग्जाम होगा। फाइनल एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद सीएचओ ऑफिसर पोजीशन पर आपको पोस्टिंग दी जाएगी। तो जब चार महीने आपकी ट्रेनिंग चलेगी उस समय आपको दस हज़ार रुपये का हर मंथ स्टाइपेंड दिया जाएगा और जब आपको सीएचओ ऑफिसर पर पोस्टिंग दी जाएगी उस समय आपकी सैलरी टोटल जो है thirty five thousand five hundred हो जाएगी, जिसमें बीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको सैलरी मिलेगी और फिफ्टीन थाउजेंड आपको परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव बोनस यानी पीबीआई दिया जाएगा। टोटल सैलरी आपकी पैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाएगी। क्लियर है? बाकी सिलेबस की वीडियो अलग से आएगी। सबसे पहले सीसीएचएन की वैकेंसी आएगी, थोड़ा सा वेट करिए, नवंबर तक आपकी भर्ती आएगी और दिसंबर तक आप लोग फॉर्म भरोगे। जी हाँ, धन्यवाद।